तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो, तुम ठीक ही कहते हो। तुम मुझे क्या कहते हो? तुम मुझे गुरु और प्रभु कहते हो और तुम ठीक ही कहते हो। तुम मुझे गुरु और प्रभु समझते हो, इसमें कोई झूठ नहीं है। मैं हूँ गुरु, मैं हूँ प्रभु। हालेलुया। तुम ठीक ही कहते हो क्योंकि मैं वही हूँ। यदि मैंने प्रभु और गुरु होते हुए भी तुम्हारे पैर धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पैर धोने चाहिए। कलीसिया, जो पैर धोने की जो प्रक्रिया, जो पैर धोने का काम जो होता था उस समय पर एक दास का, एक गुलाम का होता था। जब घर का मालिक बाहर से कहीं से आते थे तो जो घर का दास जो होता था वो अपने मालिक की चप्पलों को उतारता था और अपने हाथों से अपने मालिक के पैरों को धोता था। ये एक दास का, एक गुलाम का, एक नौकर का काम था पैर धोना। प्रभु कहते हैं, मैंने गुरु, मैंने प्रभु और गुरु होते हुए तुम्हारे पैर धोए तो तुम्हें भी एक दूसरे के पैर धोने चाहिए। हालेलुया। वो चेले जो थे वो प्रभु के पैर धोने के लिए तो तैयार थे, यीशु के पैर धोने के लिए सब लोग तैयार थे, लेकिन वो आपस में पैर धोने के लिए तैयार नहीं थे। प्रभु की सेवा तो वो कह रहे हैं कि हम सेवा करेंगे, प्रभु की सेवा तो वो करना चाहते थे, लेकिन वो आपस में सेवा नहीं करना चाहते थे। प्रभु ने कहा, क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिया है कि तुम भी वैसा ही करो जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया है। हालेलुया। वो प्रभु के पैर धोना चाहते थे, आपस में नहीं, लेकिन प्रभु का एक नियम है कि जब तक तुम आपस में ही एक दूसरे की सेवा नहीं करोगे तो तुम मेरी भी सेवा नहीं कर सकते। हम प्रभु की सेवा करना चाहते हैं, प्रभु की सेवा करना चाहते हैं, लेकिन हम आपस में हमारी आँखें नहीं मिलती हैं। हम आपस में आ, से, आ, एक दूसरे की सेवा नहीं करना चाहते, हम आपस में एक दूसरे का बोझ नहीं उठाना चाहते, क्योंकि ये चेलों की नज़र में ये एक तुच्छ काम था जो यीशु मसीह ने किया। एक तुच्छ काम, एक नौकर का काम आपस में नहीं करना चाहते थे, लेकिन प्रभु ने कहा, जैसे मैंने प्रभु होते हुए भी तुम्हारे पैर धोए, तुम्हें भी एक दूसरे की धोने की ज़रूरत है, क्योंकि मैंने तुम्हें नमूना दिया है कि तुम भी वैसा ही करो जैसा मैंने तुम्हारे साथ किया। प्रभु यीशु मसीह ने इस क्रिया के द्वारा, जो पैर धोने की क्रिया है, इसके द्वारा चार बातें सिखाई। पहली बात, समर्पण। चेले यीशु के पैर धोने के लिए तैयार थे, लेकिन एक दूसरे के पैर धोने के लिए तैयार नहीं थे। इसलिए प्रभु ने चेलों के पैर धोकर ये सिखाया कि हमें समर्पण का जीवन जीना है, प्रभु के प्रति समर्पण और एक दूसरे के प्रति समर्पण। हालेलुया।
पैर धोना एक गुलाम का काम था, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया। इस कार्य को प्रभु ने करके ये सिखाया कि हम समर्पित हो जाएं, परमेश्वर के प्रति समर्पित हो जाएं। हालेलुया। हम जब हम कहते हैं हम परमेश्वर की सेवा करते हैं, हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, परमेश्वर के, के प्रति प्रेम हमारा आपस के प्रेम में दिखाई देता है। जब हम आपस में प्रेम करते हैं तब हम ये गवाही देते हैं कि हम प्रभु से प्रेम करने वाले हैं। प्रभु यीशु मसीह हमें सिखाना चाहते हैं कि हमें समर्पण का जीवन जीना है। एक समर्पण का जीवन जीने के लिए प्रभु यीशु मसीह हमें बुलाते हैं। सरेंडर हमें करना है। दूसरी बात, हमें प्रभु सिखाते हैं सेवा करना। हालेलुया। वो भोजन पर से उठकर उसने चेलों के पैरों को धोया। प्रभु यीशु मसीह ने एक दास के रूप को, एक गुलाम के रूप को, एक नौकर के रूप को धारण किया और निस्वार्थ भावना के साथ सेवा करना, सर्वोच्चता के साथ सेवा करना, नम्रता के साथ सेवा करना, प्रेम के साथ सेवा करने का संदेश हमें दिया। हमें सेवा करनी है एक दूसरे की, हर एक उस व्यक्ति की जिसे हम पसंद भी नहीं करते हैं, हमें सेवा करनी है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह की ये आज्ञा है हमारे लिए। हालेलुया। और परमेश्वर के प्रति समर्पण का ये चिन्ह है हमारी सेवा जब दूसरों के लिए करते हैं। प्रभु यीशु मसीह ने भलाई की, प्रेम दिखाया, लेकिन उन्होंने प्रेम के बदले प्रेम को नहीं पाया, उनको क्रूस पर कुर्बान कर दिया गया। हम भलाई करें, चाहे हमें प्रत्युत्तर मनुष्य से अच्छा मिले या ना मिले, याद रखिए हमारा प्रभु हमें कहता है कि वो हमें प्रतिफल देगा। हम सेवा करें, समर्पण के साथ में सेवा करें और सर्वोच्चता के साथ में हम सेवा करें, निस्वार्थ भावना के साथ में हम सेवा करें। सेवा करने के लिए आपको हमारी तरह फुल टाइम होने की ज़रूरत भी नहीं कि हम फुल टाइम हों तभी हम सेवा करेंगे। नहीं, आप, आप जैसे हैं प्रभु आपको इस्तेमाल करने की सामर्थ्य रखता है अगर आप उसके लिए उपलब्ध हैं। सेवा करने के लिए एक इंटर्न्स बनने की या एक पास्टर बनने की ज़रूरत नहीं है। प्रभु ने आपको जहाँ पर रखा है, प्रभु आपको वहाँ पर अपनी सेवा के लिए इस्तेमाल कर सकता है। हमें सेवा करनी है ताकि उस सेवा के द्वारा प्रभु का वचन भी कहता है कि तुम भले काम करो, ताकि भले काम इस प्रकार चमके के अन्य जाति के लोग उस परमेश्वर पिता की महिमा करें जो स्वर्ग में है। हालेलुया। किन भले कार्यों के कारण? भले कार्यों के कारण हम भले काम करें, अच्छे अच्छे हम काम करें। हालेलुया। ये सेवा प्रभु के बलिदान की गवाही इस संसार के अंदर बन जाएगी। हम सेवा करें, सेवा, हालेलुया, हमारी सेवा को प्रभु अपनी गवाही के रूप में इस्तेमाल करेगा।
प्रभु ने दूसरी बात हमें सेवा करने के बारे में सिखाया। यीशु मसीह ने अपने चेलों की सेवा की। तीसरी बात, खुद का बलिदान हमें करना है। खुद का बलिदान करने का मतलब ये नहीं कि हमें मार देना अपने आप को, मारना है लेकिन इस संसार के लिए मरण, मारना है अपने आप को इस पा, पापों के लिए, क्योंकि हमारा पुराना मनुष्यत्व यीशु मसीह ने ख़त्म कर दिया है। हालेलुया। हमें अब प्रभु के लिए जीना है, खुद का बलिदान करना, खुद के लिए नहीं, प्रभु यीशु मसीह के लिए। हालेलुया। यीशु मसीह ने क्या कहा? मैं अपना प्राण अपनी भेड़ों के लिए देता हूँ। किसके लिए देता हूँ? अपनी भेड़ों के लिए, दूसरों के लिए देता हूँ। हालेलुया। हमें दूसरों के लिए जीने वाला बनना है। खुद का बलिदान, खुद के अधिकारों का बलिदान हमें करने की जरूरत है। प्रभु यीशु मसीह प्रभु होकर भी, परमेश्वर होकर भी उसने पापी मनुष्य के पैरों को धोया। ये उसके बलिदान को दिखाता है। उसने अपने अधिकारों का बलिदान कर दिया। वो राजा है, राजा का काम नहीं है पैरों को धोना, एक नौकर का काम है, लेकिन उसने अपने अधिकारों का त्याग किया और उसने अपने चेलों के पैर धोए। खुद का बलिदान, प्रभु यीशु मसीह का बलिदान यहीं तक सीमित नहीं है। हालेलुया। वो इस संसार के अंदर देहदारी हुए, अपनी इस महिमा के स्थान को छोड़कर इस संसार के अंदर आए। यही एक बहुत बड़ा बलिदान है। वो एक मनुष्य की देह में आ गए, एक मनुष्य के द्वारा उस धरती के ऊपर पैदा हुआ। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा बलिदान है। परमेश्वर होकर भी उसने अपने अधिकारों को त्याग दिया, उसने अपमान सहा, उसने मार सही, वो हमारे लिए क्रूस के ऊपर नंगा हो गया और उसको मार दिया गया। एक स्वर्ग का परमेश्वर जिसके सम्मुख स्वर्गदूत चौबीसों घंटे उसकी स्तुति करते हैं, उसकी आराधना करते हैं, वो परमेश्वर एक पत्थर की कब्र में रहा। ये उसका बलिदान है। खुद का बलिदान हमें करने की जरूरत है। हम खुद के अधिकारों के लिए कई बार बहुत ज़्यादा हम लड़ते हैं। प्रभु यीशु मसीह से हम सीखें खुद का बलिदान करना, खुद का इनकार करना। चौथी बात जो प्रभु ने हमें सिखाई कि हम आपस में प्रेम करें, हम आपस में प्रेम करें। हालेलुया। तेरह पैंतीस में क्या लिखा हुआ है? यदि तुम आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे। कौन जानेंगे? सब जानेंगे। क्या जानेंगे? कि तुम मेरे चेले हो। हालेलुया। आपसी प्रेम प्रभु यीशु मसीह ने इस क्रिया के द्वारा सिखाया। हालेलुया। चार बातें जो प्रभु हमें करने के लिए कहते हैं। संसार के अंदर हमें समर्पण का जीवन जीना है, परमेश्वर के प्रति समर्पण, एक दूसरे के प्रति समर्पण, अपने जीवन उसे दे देना है। हालेलुया। अपने आप को बलिदान करना है, सेवा करनी है। हमें सीखना, जब तक हम आपस में सेवा नहीं कर सकते हम प्रभु की सेवा भी नहीं कर सकते।
खुद का बलिदान हमें देना है, खुद को हमें अपने इच्छाओं का त्याग, अपने अधिकारों का त्याग करने की ज़रूरत है, जैसे हमारे प्रभु ने हमारे लिए किया। और हमें आपस में प्रेम करने की ज़रूरत है। हालेलुया। वचन कहता है प्रेम परमेश्वर से है। हालेलुया। यदि तुम मुझसे प्रेम रखोगे, इसी से ये सब लोग जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो। हालेलुया। ये चार चीज़ें प्रभु यीशु मसीह के उस बलिदान के लिए कि वो पापियों के लिए क्रूस पर मर गया, और वो सिर्फ धर्म विशेष के लोगों के लिए नहीं बल्कि संपूर्ण जगत के लिए क्रूस पर मर गया। इन चार कार्यों के द्वारा प्रभु ने जो हमें सिखाया पैर धोने की प्रक्रिया के द्वारा हम प्रभु के बलिदान की गवाही दे सकते हैं। हालेलुया। आइए अपनी जगह पे हम खड़े हो जाएं।